अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Sam recipes. आज हम बनाएंगे ब्रेड की मदद से बेहद सॉफ्ट और टेस्टी rasmalai, वो भी सिर्फ़ और सिर्फ 10 मिनट में। तो आइए चलते हैं रेसिपी की तरफ। इसके लिए मैंने लिया है हाफ़ लीटर दूध, उसमें शामिल करेंगे six tablespoon full cream milk powder. तीन अदद छोटी इलायची के दाने लिए और उन्हें मोटा मोटा कूट लिया है, इसमें शामिल कर देंगे। चीनी मैंने ली है सिक्स टेबल स्पून, आपको जितना मीठा पसंद है आप उतना रख सकते हैं। मिक्स कर लेंगे ताकि पाउडर मिल्क डिज़ोल्व हो जाए और कोई गुठली ना रहे। और अब बॉईल कर लेंगे। और मैंने लिए हैं छः अदद डबल रोटी के स्लाइसेस, बड़ी वाली साइज़ के हैं ये। और इनके कॉर्नर्स हम रिमूव कर देंगे क्योंकि ये हमारी rasmalai को हार्ड कर देते हैं। बस हमें सेंटर वाला पार्ट चाहिए। कॉर्नर्स हमने कर दिए हैं रिमूव। अब हम इन्हें पीस लेंगे। ये सारे हमने सेंटर वाले पार्ट्स को पीस लिया है। इसे हम गूंद देंगे दूध के ऊपर जो मलाई की एक लेयर आ जाती है उससे। ये है सिक्स टेबल स्पून। मलाई हम लेंगे थोड़ी थोड़ी सी करके और इसको हम इस तरह से गूंदेंगे जैसे कि आटा गूंदते हैं। इसे हम इस तरह से मसलते हुए मिक्स करेंगे ताकि अच्छी तरह से यकजा हो जाए। ये अच्छी तरह से गुन चुका है, देखें कितना स्मूथ है। अब हम इसके पेड़े बना लेंगे। हाथों में ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं, इस तरह से राउंड करके और फिर प्रेस करके rasmalai की शेप दे देंगे। सर्विंग डिश में ही हम सारी बॉल्स बना के रख देंगे। दूसरी तरफ दूध में बॉयल आ चुका है और आप देख सकते हैं कि थोड़ा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। इसे हम थोड़ी देर और पका के मज़ीद गाढ़ा कर लेंगे। अब जो हमने सर्विंग डिश में rasmalai तैयार करके रखी हुई है उसमें ये सारा दूध शामिल कर देंगे। अब इसे गार्निश कर देंगे हस्ब ज़रूरत बादाम और पिस्ते से और इसे ठंडा करके सर्व करेंगे। ठंडा करने से इसका टेस्ट दोबाला हो जाता है। ये rasmalai बनती है बहुत ही सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाली। देखें कितनी आसानी से टूट रही है। तो देखा आपने कि इतनी जल्दी इतनी सॉफ्ट और मज़ेदार rasmalai बनी है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिए। नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए अल्लाह हाफिज़।